नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल techandtarget पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का video final year students, recent graduates, freshers सभी स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों data science फील्ड इतनी ज्यादा बूम क्यों कर रही है एंड आप कैसे data science फील्ड में एंटर कर सकते हो। तो दोस्तों मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग रीजंस शेयर करने वाला हूं कि कैसे आप data science फील्ड में एंटर कर सकते हो एंड एंटर करना है तो क्यों करना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी के साथ डिस्कस करना चाहता हूं 13 most in demand data science skills in 2023। And दोस्तों मैं आपको पहले ही एक चीज के बारे में और अपडेट देना चाहता हूं। दोस्तों अगर आप data science फील्ड में जॉब करते हो ना, तो दोस्तों वहां का जो एवरेज पैकेज है, लीस्ट पैकेज है, वो दोस्तों 6.58 LPA होता है, जो कि मैं समझता हूं फ्रेशर के लिए, रीसेंट ग्रेजुएट के लिए काफी अच्छा हो सकता है। इसमें दोस्तों जो पहली इन डिमांड स्किल है वो है दोस्तों प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। अगर दोस्तों आपको data science फील्ड में एंटर करना है एंड दोस्तों अगर आपको पाइथन, आर, एसक्यूएल या फिर स्पार्क में से कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अच्छे से आती है तो दोस्तों आप बहुत ही आसान तरीके से data science फील्ड में एंटर कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों पाइथन हुई, आर हुई, एसक्यूएल हुई या फिर स्पार्क हुई, दोस्तों आप इन सभी लैंग्वेजेस की हेल्प से डेटा को विजुअलाइज भी कर सकते हो। नेक्स्ट है दोस्तों skill two, that is machine learning algorithms. दोस्तों आपने मशीन लर्निंग तो सुना ही होगा, साथ ही साथ दोस्तों आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी भी सुना होगा। तो दोस्तों मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स पर भी आप एंटर कर सकते हो। फिर आता है दोस्तों data visualisation, that is skill third. And दोस्तों मैं समझता हूं आज की डेट में दोस्तों डेटा को विजुअलाइज करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है। अगर दोस्तों हमें फ्यूचर्स के लिए कुछ डिसीजन लेने हैं तो दोस्तों हम अपने डेटा को देखते हैं कि पास्ट में हमारी कंपनी ने, हमारे डेटा ने कैसे परफॉर्म किया है, उसी की वजह से दोस्तों हम फ्यूचर के डिसीजंस ले पाते हैं। एंड दोस्तों अगर आपको डेटा को विजुअलाइज करना है तो दोस्तों आप तो दोस्तों आप डिफरेंट डिफरेंट चार्ट्स की हेल्प लेते हो, प्लॉट्स की, प्लॉट्स का हेल्प लेते हो, तो दोस्तों आप इस तरीके से डेटा को विजुअलाइज कर सकते हो। स्किल 4 है दोस्तों बिग डेटा टेक्नोलॉजी। हाँ दोस्तों आप बिग डेटा में भी एंटर कर सकते हो। स्किल 5 की बात कर लेता हूं मैं दोस्तों, वो है क्लाउड कंप्यूटिंग। एंड दोस्तों आपको क्लाउड कंप्यूटिंग भी पता है कि कितनी फास्ट ग्रो हो रही है। तो दोस्तों अभी तक मैंने 5 स्किल्स आपको बता दिए हैं एंड दोस्तों ये बिलीव मी, ये पांचों की पांचों स्किल्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
स्किल सिक्स की बात करते हैं दोस्तों, वो है data engineering. Data engineering is a crucial skills as it involved designing, building and maintaining the infrastructure that enables the collection, storage and processing and analysis of data. दोस्तों data engineer का क्या काम होता है दोस्तों, उनको designing, building and maintaining the infrastructure पर दोस्तों आपको हेल्प करनी होती है कि कैसे दोस्तों आप डेटा को स्टोर कर सकते हो, प्रोसेस कर सकते हो। स्किल सेवन की बात करता हूं तो दोस्तों वो है डीप लर्निंग फ्रेमवर्क्स। हाँ दोस्तों, यहाँ काफी सारे आपको डीप लर्निंग में फ्रेमवर्क्स मिलते हैं, जैसा कि दोस्तों आपने नाम सुना होगा TensorFlow. TensorFlow is an open source framework developed by Google. TensorFlow is one of the most widely used deep learning frameworks. PyTorch, Keras, Caffe. दोस्तों आप में से अगर कोई भी स्टूडेंट ने डेटा में थोड़ा बहुत भी काम किया है या फिर कोई प्रोजेक्ट बिल्डअप किया है तो दोस्तों आपने टेंसरफ्लो एंड पाइटॉर्च तो जरूर यूज किया होगा। फिर दोस्तों एक बहुत ही अच्छी स्किल आती है, दैट इज स्टैटिस्टिकल एनालिसिस। हाँ दोस्तों, डेटा को एनालाइज करना, डिस्क्रिप्टिव करना, रिग्रेशन एनालिसिस करना, टाइम सीरीज एनालिसिस करना दोस्तों आप यहां भी देख सकते हो। स्किल नाइन्थ की बात करता हूं, डेटा स्टोरी टेलिंग। दोस्तों डेटा स्टोरी टेलिंग भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Data story telling is another one of the most crucial aspects of data science that involves communicating inciting, communicating insights and finding from data analysis in a compelling and understandable way. दोस्तों यहाँ आप some of the key, some of the key skills involved in data storing include data visualization. दोस्तों कभी भी आप डेटा की स्टोरी टेलिंग करते हो दोस्तों आप वो डेटा विजुअलाइजेशन की हेल्प से कर सकते हो, प्रेजेंटेशन स्किल्स की हेल्प से कर प्रेजेंटेशन स्किल्स की हेल्प से कर सकते हो, साथ ही साथ दोस्तों आप स्टोरी स्ट्रक्चर की हेल्प से भी कर सकते हो। बाकी दोस्तों आपको और भी स्किल्स मिलेंगी। दोस्तों टोटल आपको यहां मिलने वाली हैं थर्टीन स्किल्स। दोस्तों मैंने आपको स्किल्स तो बता दी, अब आप लोगों का एक क्वेश्चन होगा, अंशुल सर अगर हमें data science फील्ड में जॉब चाहिए तो उसके लिए प्रिपेयर कहां से किया जाए? तो दोस्तों odinschool आपने सुना होगा, इसके बारे में मैंने दोस्तों आपको काफी बार बता चुका हूं। दोस्तों odinschool कंडक्ट करवाता है data science का course, that is live boot camp with placement assistance. हाँ दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ सिक्स मंथ लाइव क्लासेस होती हैं, जहां दोस्तों आउटकम पे आपको मिलता है data science job, 360 degree placement assistance भी मिलता है। साथ ही साथ दोस्तों इनके साथ 500 प्लस कंपनीज लिंक्ड अप है। हाँ दोस्तों जिसकी मदद से आप अच्छी अच्छी कंपनीज में प्लेस भी हो सकते हो। 230% दोस्तों यहाँ से मैक्सिमम सैलरी हाइक भी जा चुका है। अगर दोस्तों मैं बूट कैंप की फीस की बात करता हूं तो दोस्तों, तो दोस्तों वो 99,000 प्लस जीएसटी है। पर दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या है, 10 डे रिफंड पॉलिसी। अगर दोस्तों आपको इनका पढ़ाया हुआ अच्छा नहीं लगता तो दोस्तों आप अपनी फीस वापस ले सकते हो। एंड दोस्तों साथ ही साथ दोस्तों आप इनका टेस्ट भी दे सकते हो।
जिसमें दोस्तों आप avail scholarship up to thirty thousand वो दोस्तों लिमिट करने वाली है स्टार्टिंग 50 सीट्स के लिए। तो मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि इसमें जल्दी से जल्दी रजिस्टर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड दोस्तों मैं पहले ही बता देता हूं, यहां से दोस्तों जो एवरेज पैकेज है वो दोस्तों जाता है एट LPA, हाईएस्ट दोस्तों 35 LPA भी जा चुका है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो काफी सारे स्टूडेंट्स भी दोस्तों ऑलरेडी प्लेस हो चुके हैं इनके बूट कैंप की मदद से। साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग मिलती है, आप काफी सारे लाइव प्रोजेक्ट्स पर काम करते हो, उनको बिल्डअप करते हो, जिसकी मदद से दोस्तों आपका रेज्यूमे, लिंक्डइन प्रोफाइल भी स्ट्रांग होती है। बाकी दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, आप जैसी दोस्तों इस पर रजिस्टर करोगे फिर दोस्तों आपका एडमिशन टेस्ट होने वाला है, जिसकी हेल्प से दोस्तों आप थर्टी थाउजेंड तक की स्कॉलरशिप भी अवेल कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों आप अपनी फीस ईएमआई पर भी पे कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो इनका दोस्तों जो नेक्स्ट बैच है वो स्टार्ट हो रहा है दोस्तों ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च से। तो मेक श्योर दोस्तों उससे पहले इसमें जरूर रजिस्टर कीजिएगा। एंड दोस्तों रजिस्टर करने से पहले आप इन डिमांड स्किल्स को जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों data science आने वाले टाइम पर एक ऐसी स्किल होने वाली है जिसकी दोस्तों काफी ज्यादा डिमांड एज वेल एज दोस्तों कंपनीज इस डिमांड पर दोस्तों पैकेज भी हाई देने को तैयार हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो।